तो दोस्तों IPL 2024 में आज पंजाब किंग्स बनाम मुंबई इंडियंस के बीच 33वां मैच खेला गया और इस 33वें मैच में मुंबई इंडियंस ने पंजाब किंग्स को हराकर Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया, जहां पंजाब किंग्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है तो वहीं मुंबई इंडियंस ने Points Table में बड़ी बढ़त बना ली है।
तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ कौन से पायदान पर है और यहां से अब प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को कितने मैच और जो है जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते। उससे पहले आप सभी को बता दूं, अगर आपको किसी भी मैच का टॉस विनर या फिर मैच विनर का प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raghav Cricket analyst को कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी पूरी डिटेल आपको स्क्रीन पे देखने को मिल पा रही होगी। इनका प्रेडिक्शन जो है काफी बेहतरीन रहता है।
तो दोस्तों IPL 2024 में 33 मैचों के बाद Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी 10वें पायदान पर है वो है Royal Challengers Bengaluru. Faf du Plessis की कप्तानी वाली टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु जो है Points Table में सबसे आखिरी पायदान पर बनी हुई है। इस टीम ने अब तक सात मैच खेला है और इन सात मैचों में से सिर्फ एक मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु जो है जीत हासिल कर पाई है, जबकि छह मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दो पॉइंट है तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का जो नेट रन रेट है minus one point one eight five, जो कि काफी खराब है। अब इस टीम को सात मैच और खेलें और आने वाले इन सात मैचों में से रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को अपने सात के सातों मैच में जीत हासिल करने के साथ साथ अपना नेट रन रेट जो काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु अपना अगला मुकाबला 21 अप्रैल को कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेलने वाली है और यह मुकाबला जो रहने वाला है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। वहीं Points Table में नौवें पायदान पर खिसक चुकी है आज का मैच हारने वाली टीम पंजाब किंग। पंजाब किंग को आज के मैच में मुंबई इंडियंस ने हरा दिया, जहां पंजाब किंग जो अब तक सात मैच IPL 2024 में खेली है और इन सात मैचों में से मात्र दो मैचों में पंजाब किंग ने जीत हासिल की है, जबकि पांच मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है तो पंजाब किंग का जो नेट रन रेट है माइनस में बेहद खराब है। अभी इस टीम को सात मैच और खेलने और आने वाले इन सात मैचों में से पंजाब किंग को कम से कम छह मैच में और जीत हासिल करनी होगी। साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट भी काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में जगह बनाने के लिए। वहीं पंजाब किंग्स अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला खेला जाएगा गुजरात टाइटन के खिलाफ 21 अप्रैल को और ये पंजाब किंग के होम ग्राउंड में रहने वाला है। जबकि Points Table में जो टीम आठवें पायदान पर है वो है शुभमन गिल की कप्तानी वाली टीम गुजरात टाइटन। गुजरात टाइटन जो आईपीएल 2024 में अब तक सात मैच खेली है और इन सात मैचों में से तीन मैच में गुजरात टाइटन ने जीत दर्ज की है, जबकि चार मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास अभी टोटल छह पॉइंट है, तो गुजरात टाइटन का जो नेट रन रेट है माइनस में बेहद खराब हो चुका है, minus one point three zero three इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से गुजरात टाइटन को कम से कम पांच मैच में और जीत हासिल करने होंगे। साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट जो काफी अच्छा करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं गुजरात टाइटन अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला पंजाब किंग के खिलाफ 21 अप्रैल को खेला जाएगा और ये गुजरात टाइटन के लिए काफी महत्वपूर्ण मुकाबला रहने वाला है। जबकि Points Table में जो टीम सातवें पायदान पर है वो है आज का मैच जीतने वाली टीम मुंबई इंडियंस। हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियंस ने आज के मैच में पंजाब किंग को हरा दिया, जहां मुंबई इंडियंस जो अब तक सात मैच खेली और इन सात मैचों में से तीन मैचों में मुंबई इंडियंस ने जीत हासिल की है, जबकि चार मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। अभी मुंबई इंडियंस के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में काफी खराब है। अभी इस टीम को आने वाले सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से मुंबई इंडियंस को कम से कम पांच मैच में और जीत हासिल करने के साथ साथ इस टीम को अपना नेट रन रेट जो काफी बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में जगह पक्की करने के लिए। वहीं मुंबई इंडियंस का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ 22 अप्रैल को खेला जाएगा। जबकि Points Table में जो टीम छठे पायदान पर है वो है ऋषभ पंत की कप्तानी वाली team Delhi Capital. Delhi Capital IPL 2024 में अब तक ठीक ठाक प्रदर्शन की है, जहां तक इस टीम ने सात मैच खेले और इन सात मैचों में से तीन मैच में दिल्ली कैपिटल ने जीत दर्ज की है, जबकि चार मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां दिल्ली कैपिटल के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है दिल्ली कैपिटल का माइनस में थोड़ा खराब है, minus zero point zero seven four इस टीम का नेट रन रेट है। अब इस टीम को सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से कम से कम पांच मैच में और दिल्ली कैपिटल को जीत हासिल करने के साथ अपना नेट रन रेट थोड़ा बेहतरीन करना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं दिल्ली कैपिटल अपना अगला मुकाबला 20 अप्रैल को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ अपने home ground Arun Jaitley stadium Delhi में खेलने वाली है। जबकि Points Table में जो टीम पांचवें पायदान पर है वो है केएल राहुल की कप्तानी वाली team Lucknow Super Giants. Lucknow Super Giants जो आईपीएल 2024 में अब तक छह मुकाबला खेली है और इन छह मुकाबलों में से तीन मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीत दर्ज की है, जबकि तीन मुकाबले में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन लखनऊ सुपर जायंट्स का जो नेट रन रेट प्लस में थोड़ा बेहतर है, plus zero point zero three इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेलें और इन आठ मैचों में से लखनऊ सुपर जायंट्स को कम से कम पांच मैच में और जीत दर्ज करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स अपना अगला मुकाबला कल यानी 19 अप्रैल को चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ अपने होम ग्राउंड लखनऊ में खेलने वाली है। जबकि Points Table में जो टीम चौथे पायदान पर है वो है पैट कमिंस की कप्तानी वाली team Sunrisers Hyderabad. Sunrisers Hyderabad IPL 2024 में अब तक काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया है, जहां अब तक इस टीम ने छह मैच खेला है और इन छह मैचों में से चार मैच में सनराइजर्स हैदराबाद ने जीत दर्ज की है, जबकि दो मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास अभी टोटल आठ पॉइंट है, तो इस सनराइजर्स हैदराबाद का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी बेहतरीन है, प्लस zero point five zero two इस टीम का नेट रन रेट है। अभी सनराइजर्स हैदराबाद को आठ मैच और खेलें और इन आठ मैचों में से कम से कम चार मैच में और इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद आने वाले पांच या फिर छह मैच में और जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद अपना अगला मुकाबला दिल्ली कैपिटल के खिलाफ 20 अप्रैल को खेलने वाली है। जबकि Points Table में जो टीम तीसरे पायदान पर है वो है चेन्नई सुपर किंग। ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली टीम चेन्नई सुपर किंग जो आईपीएल 2024 में अब तक छह मुकाबला खेली है और इन छह मुकाबलों में से चार मुकाबलों में चेन्नई सुपर किंग ने जीत दर्ज की है, जबकि मात्र दो मुकाबले में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास अभी टोटल आठ पॉइंट है, तो इस चेन्नई सुपर किंग का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी बेहतरीन है, प्लस zero point seven two six इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेलें और आने वाले इन आठ मैचों में से चेन्नई सुपर किंग कम से कम चार मैच में और जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं अगर आने वाले पांच मैच में और चेन्नई सुपर किंग जीत दर्ज कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। जबकि Points Table में जो टीम दूसरे पायदान पर है वो है केकेआर। श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स जो आईपीएल 2024 में अब तक छह मैच खेली है और इन छह मैचों में से चार मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने जीत हासिल किया, जबकि दो मैचों में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल आठ पॉइंट है, तो कोलकाता नाइट राइडर्स का जो नेट रन रेट है प्लस में सभी टीमों से काफी ज्यादा बेहतरीन है, प्लस zero point three nine nine इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को आठ मैच और खेलें और आने वाले इन आठ मैचों में से कम से कम चार मैच में और कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स आने वाले पांच या फिर छह मैच में और जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। कोलकाता नाइट राइडर्स का अगला मुकाबला रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ 21 अप्रैल को खेला जाएगा। जबकि Points Table में सबसे पहले पायदान पर है राजस्थान रॉयल्स। संजू सैमसन की कप्तानी वाली team Rajasthan Royals अब Points Table में पहले पायदान पर बनी हुई है, जहां अब तक इस टीम ने सात मैच खेला है और इन सात मैचों में से छह मैचों में राजस्थान रॉयल्स ने जीत हासिल की है, जबकि सिर्फ एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास अभी टोटल बारह पॉइंट है, जो कि सभी टीमों से सबसे ज्यादा पॉइंट इस टीम के पास है। तो ये राजस्थान रॉयल्स का जो नेट रन रेट है plus zero point six seven seven है, जो कि काफी ज्यादा बेहतर है। अभी इस टीम को सात मैच और खेलें और इन सात मैचों में से कम से कम दो मैच में और राजस्थान रॉयल्स को जीत हासिल करनी होगी प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं राजस्थान रॉयल्स आने वाले चार या फिर पांच मैच में और जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के साथ साथ Points Table में पहले पायदान पर भी फिनिश कर सकती है। वहीं राजस्थान रॉयल्स का अगला मुकाबला जो होने वाला है वो मुकाबला मुंबई इंडियंस के खिलाफ खेला जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2024 का नया Points Table, जो कि तैंतीसवें मैच मुंबई इंडियंस बनाम पंजाब किंग के मैच के बाद का है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या मुंबई इंडियंस और पंजाब में से कोई एक टीम रहेगी जो प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। अगर आप वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.